नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, CTET एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आ चुका हूं। इतिहास की यह दूसरी क्लास रहने वाली है। इससे पहले मैं आपको इतिहास की पहली क्लास करवा चुका हूं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइएगा इस इंपॉर्टेंट क्लास को शुरू करते हैं। यहाँ पर इतिहास का दूसरा अध्याय है जिसका नाम है आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक। इससे पहले मैंने आपको इतिहास का पहला टॉपिक पढ़ाया था जिसमें मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इम्पोर्टेंट पॉइंट ही बताए थे। ठीक इसी प्रकार इस क्लास में भी इम्पोर्टेंट पॉइंट ही बताऊंगा जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट साबित होंगे। आइएगा देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं आरंभिक मानव, आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे। हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस उपमहाद्वीप में 20 लाख साल पहले रहा करते थे। आज हम उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या जानेंगे, आखेटक खाद्य संग्राहक का मतलब क्या होता है। आखेटक अगर आपके एग्जाम में आ जाए तब आपको क्या बताना है। आखेटक का मतलब होता है शिकार करना। क्या होता है? आखेटक का मतलब होता है शिकार करना और खाद्य संग्राहक का मतलब होता है खाने वाली वस्तुओं का इकट्ठा करना। ठीक है, इकट्ठा करना क्या होता है? इकट्ठा करना होता है खाद्य संग्राहक। ठीक, आप यहाँ पर इनका मतलब समझ चुके होंगे। अब आपको इसको समझने में आसानी हो जाएगी। क्या होगी? आपको इसको समझने में अब आसानी हो जाएगी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से पुकारा जाता था। आमतौर पर खाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे। अब आपको समझ में आ चुका होगा, आखेटक यानी कि वो जो प्राचीन काल के लोग थे वो जंगली जानवरों का शिकार करते थे और मछलियां चिड़ियां भी पकड़ते थे। क्या करते थे? पकड़ के उनको खाते थे अपना पेट चलाने के लिए। और जंगल से वो क्या करते थे? फल फूल दाने पौधे पत्तियां अंडे इकट्ठा किया करते थे। ठीक, तो इसी को कह सकते हैं आखेटक खाद्य संग्राहक के रूप में जाना जा सकता है। ठीक, आखेट खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह पर भी घूमते रहते थे। ऐसा करने के कई कारण थे, इन कारणों के बारे में भी जानेंगे। आइएगा, जो जो कौन थे? जो आखेटक खाद्य संग्राहक थे वे एक जगह से दूसरी जगह पर क्यों घूमते थे? कई कारण इनके बताए गए हैं। पहला कारण, जितने भी कारण इस चैप्टर में दिए गए वे सभी कारण यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं। आप एक भी पॉइंट को यहाँ पर मिस नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन जब CTET एग्जाम में पूछा जाता है तब वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछा जाता है। क्वेश्चन में अगर पूछा जाए कि जो प्राचीन काल के जो आखेटक खाद्य संग्राहक थे, खा, मतलब कि आखेटक खाद्य संग्राहक के जो समूह थे वो एक जगह से दूसरी जगह पर स्थानांतरित होने का कारण बताएगा। जब वहां पर कारण दे दिए जाएंगे, चार कारण दे दिए जाएंगे और उनमें से एक गलत दिया जाएगा, तब आपको वहां पर बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो यहाँ पर आपको समझना अति आवश्यक है। पहला कारण की बात करें, पहला कारण यह है कि अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते थे तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे। इसका मतलब है कि अगर खाद्य जो संग्राहक लोग हैं वो अगर एक ही जगह पर रहेंगे तो वहाँ की जो जंगली जो जंगली फल फूल हैं वो भी समाप्त हो जाएंगे और जानवर को भी वो मारकर खा जाएंगे। इस प्रकार से कहते कह सकते हैं एक जगह की ये सभी चीज़ें समाप्त हो जाएंगी, इसलिए उन लोगों को दूसरी जगह पर जाना पड़ता था। पहला कारण आप सभी लोग समझ चुके होंगे। अब बात करते हैं दूसरे कारण की। दूसरा कारण यह है कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरण और मवेशी अपना चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, इसलिए इन जानवरों का शिकार करने वाले लोग भी इनके पीछे पीछे जाया करते होंगे। बिल्कुल सही बात है। अगले कारण की यहाँ पर बात करते हैं। कारण नंबर है यहाँ पर तीसरा। तीसरा कारण है कि यह है कि पेड़ पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग इनकी तलाश में उपयुक्त मौसम के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे। बिल्कुल सही कथन यहाँ पर भी दिया गया है। मतलब कि तीसरा कारण यह बताया गया है, लोग जो आखेटक संग्राहक समुदाय थे उनका जो घूमने का तरीका था वो तीसरा कारण यह था, वहाँ की जो फल फूल पेड़ पौधों से जो उगते हैं वो किसी विशिष्ट मौसम में ही उगते हैं कि एक जगह एक विशेष मौसम में वहाँ पर समाप्त हो जाते हैं और दूसरे मौसम में वहाँ पर लगने लगते हैं। यही कारण होगा उनके मतलब कि विचरण करने का, घूमने का कारण। चौथे कारण की यहाँ पर बात करें, पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पौधों का जीवित रहना संभव नहीं होता है और पानी झीलों, झरनों, नदियों में ही मिलता है। यद्यपि कई नदियों और झीलों का पानी कभी नहीं सूखता है, कुछ झीलों और नदियों में पानी बारिश के बाद ही मिल पाता है, इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में इधर-उधर जाना पड़ता होगा। चौथा कारण है पानी की तलाश। एक जगह पर अगर पानी समाप्त हो जाए तो उन खाद्य संग्राहक को किसी दूसरे झील या नदी के पास जाना पड़ता है। ये भी उनके इधर-उधर घूमने का कारण बताया गया है। अगले पॉइंट की यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है यहाँ पर, आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है, आखिर हम लोग कैसे उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, अब यहाँ पर जानेंगे। पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्राहक किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों, हड्डियों के औजार बनाए और इनमें से पत्थरों के औजार भी आज भी बचे हुए हैं, शेष हैं। इनमें से कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने, हड्डियां और मांस काटने, पेड़ों की छाल, जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं।
जो कौन थे? जो आखेटक खाद्य संग्राहक थे, वो औजारों का उपयोग किस रूप में करते थे? क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है, यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं। फल फूल काटने के लिए, हड्डियों को काटने के लिए, मांस काटने के लिए, पेड़ों की छाल काटने के लिए, जानवरों की खाल उतारने के लिए। खाल क्यों वो उतारेंगे, वो पहनेंगे क्या, सर्दियों में ओढ़ेंगे क्या? इस कारण वो लोग क्या करते थे, जानवरों की खाल उतार लिया करते थे कुछ पत्थरों की औजार की सहायता से। यहाँ पर आप समझ सकते हैं। आगे है कि कुछ के साथ हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगाकर भाले और बाण जैसे हथियार बनाए जाते थे। कुछ औजारों में लकड़ियां काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ साथ झोपड़ियां और औजार बनाने के लिए भी किया जाता था। आगे बात करते हैं यहाँ पर, ठीक, आगे देख लेते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट की। आप यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट देख सकते हैं। यहाँ पर आपको चित्र के माध्यम से भी हम बताएंगे रहने की जगह निर्धारित करना। लाल त्रिकोण वाले स्थान पूरा स्थल है, आपको चित्र के माध्यम से समझाना यहाँ पर पड़ेगा। यहाँ पर किसके अवशेष मिले हैं? आखेटक खाद्य संग्राहकों के होने के यहाँ पर प्रमाण मिले हैं, ठीक ना। और ये जो आखेटक जो खाद्य संग्राहक लोग रहा करते थे वो कई पुरास्थल नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। आप यहाँ पर एक बात तो साबित हो चुकी है, जो आखेटक खाद्य संग्राहक हुआ करते थे वो कैसी जगहों पर रहते थे? वो नदियों और झीलों के किनारे रहते थे, क्योंकि वहाँ पर पानी उपलब्ध हुआ करता था। इस चित्र के माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं। जो यहाँ पर लाल रंग आपका दर्शाया गया है, कौन सा रंग? ये वाला, ये है आपका पूरा पाषाणिक पुरा स्थल, यानी कि पूरा पाषाण पुरा स्थल यहाँ पर दिए गए हैं लाल वाले कलर में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा कुरनूल गुफा। कुरनूल गुफा आपकी कैसी है? यह पूरा पाषाण काल की। कैसी? पूरा पाषाण काल की है। कुरनूल गुफा से राख के अवशेष मिले हैं। एक बात आप नोट कर सकते हैं, राख के अवशेष कुरनूल गुफा से मिले हुए हैं, ठीक है। होसंगी आपका ये कर्नाटक में पड़ता है, ठीक ना। होसंगी से क्या मिले हैं? चूना पत्थर से निर्मित औजार। काहे से? चूना पत्थर से निर्मित औजार प्राप्त हुए हैं होसंगी से। क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको बता दिया। कैसा स्थल है? यह है पूरा पाषाण कालीन का स्तर है, पूरा स्थल है। कुरनूल गुफा भी है, ये इंपॉर्टेंट है कुछ पूरा स्थल, ठीक ना। आगे के पूरा स्थल मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। भीम बेटिका की मैं बात यहाँ पर कर लेता हूँ। भीम बेटिका आपका है मध्य प्रदेश में, कहाँ पर है? एमपी राज्य में है भीम बेटिका, ठीक है। ये कहाँ पर स्थित है? ये है नर्मदा नदी के किनारे। किस नदी के किनारे है? नर्मदा नदी के किनारे है भीम बेटिका। क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, ठीक है। जो आपका पूरा पाषाण स्थल है मध्य प्रदेश का, जिसका नाम है भीम बेटिका, वो है नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। और कौन कौन से यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ इतने ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट थे। कौन से? पूरा पाषाणकालीन स्थल।
अब यहाँ पर कहें नवपाषाणकालीन स्थल, कैसे नवपाषाणकालीन स्थल की बात करें जो नीले रंग में दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पयम पल्ली, ठीक है, तो ये आपका तमिलनाडु राज्य में पड़ता है। इतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक, इतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, जो इम्पोर्टेंट थे वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। आगे देख लेते हैं, ठीक ना। तो आगे यहाँ पर क्या है, आगे और आगे यहाँ पर बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर आप इम्पोर्टेंट पॉइंट देख सकते हैं, यहाँ से आपका एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ठीक ना। भीमबेटका आधुनिक मध्य प्रदेश, इस पूरा स्थल पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि उन्हें यहाँ बारिश और धूप हवाओं में राहत मिलती थी। जो लोग गुफाओं में रहा करते थे किस कारण से रहा करते थे? धूप में राहत मिल जाए, बारिश में राहत मिल जाए, सर्दियों में बचाव के कारण लोग गुफाओं में रहा करते थे। जो आपकी कौन सी गुफा मैं आपको बता चुका हूँ, भीमबेटका, जो कि नर्मदा घाटी के पास है। आप इस चित्र को देख सकते हैं, यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में सीधा पूछा गया था, ठीक ना। तो जो आपके शैल चित्र हैं, जो शैल कला चित्र है, वो आपकी कहाँ से प्राप्त हुई है? वो प्राप्त हुई है मध्य प्रदेश से, ठीक, मध्य प्रदेश से प्राप्त हुई है। भीमबेटका भी कह सकते हैं, ठीक है, वहाँ पर भी शैल चित्रकला देखने को मिली है, कहाँ से? भीमबेटका से। लेकिन मध्य प्रदेश में यह देखने को मिली है और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं में भी ये देखने को मिली है। क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था कि शैल चित्रकला कहाँ पाए गए हैं, तो मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं में पाए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट आप नोट कर सकते हैं, ठीक। आगे मैं बढ़ता हूँ, इस चित्र को भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहीं से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बना था, हूबहू इसी स्टेटमेंट से बना था। मैं क्वेश्चन भी आपको अभी अभी दिखाऊंगा, ठीक। पहले इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को एक बार समझ लेते हैं। पूरा स्थल की यहाँ पर बात की गई है। अगर आप इस तरह के बॉक्स में इंपॉर्टेंट चीज लिखी है उसको पढ़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता ही बनता है। तो आइएगा समझते हैं, पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ औजार, बर्तन, इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया, बाद में वही जगह पर छोड़ दिया, ठीक है। ये जमीन के ऊपर अब इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरू हुए हैं पूरा स्थल के बारे में। जो आपके पूरा स्थल होते हैं ये जमीन के ऊपर भी पाए जाते हैं और अंदर भी पाए जाते हैं, कभी कम उस कभी कभी समुद्र में भी पाए जाते हैं और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। आइएगा इससे जो क्वेश्चन बना था उस क्वेश्चन को मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को देख सकते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। पूरा स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर सही आपको बताना है। वह स्थान जहाँ वस्तुओं के जो अवशेष मिलते हैं ये केवल जमीन के ऊपर पाए जाते हैं, ये केवल जमीन के अंदर ही पाए जाते हैं, ये समुद्र और नदी के तल तल में कभी नहीं पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपको सही कथन की पहचान करनी थी। तो यहाँ पर आपको एक कथन तो गलत नजर आया होगा, वो कौन सा? डी, यानी कि डी गलत है।
ये जो है ये समुद्र में भी पाए जाते हैं कभी कभी और नदी तल में भी पाए जाते हैं, परंतु यहाँ पर लगा दिया है कभी नहीं पाए जाते हैं, इसलिए ये कथन यहाँ पर गलत हो गया है। डी को छोड़कर सभी यहाँ पर राइट हो जाएंगे। कहने का मतलब है ऑप्शन यहाँ पर तीन राइट होगा। ये वस्तुओं के पूरा वस्तुओं के अवशेष यहाँ पर मिलते हैं, कहाँ पर? पूरा स्थलों पर। ये जमीन पर भी पाए जाते हैं, जमीन के अंदर भी पाए जाते हैं, समुद्र में भी पाए जाते हैं और नदी तल में भी पाए जाते हैं। मैंने आपको बताया था वहाँ पर। चलिए उस इम्पोर्टेंट पॉइंट को मैं आपको दोबारा वहाँ पर दिखा देता हूँ। आपने उस क्वेश्चन को भी देखा, आपको पता चल चुका होगा कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और कहाँ से एग्जामिनर इन क्वेश्चन को बना देता है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पर किसके बारे में वहाँ पर बताया गया था, नदी तल में नहीं पाए जाते हैं जबकि पाए जाते हैं, समुद्र में नहीं पाए जाते हैं जबकि वहाँ पर पाए जाते हैं। आप समझ चुके होंगे पूरा स्थल के बारे में। आगे बढ़ता हूँ, आगे आपका दिया गया है आग की खोज। किसकी खोज? आग की खोज। कुरनूल गुफा, कुरनूल गुफा यहाँ पर क्या मिले हैं? राख के अवशेष मिले हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाए राख के जो अवशेष हैं वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आंसर आपका होना चाहिए कुरनूल गुफा से। कुरनूल गुफा कहाँ पर है? मैंने आपको बताया था कुरनूल गुफा आपकी कहाँ पर है, यह है आंध्र प्रदेश में। ठीक, आगे मैं बात करता हूँ आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि प्रकाश के लिए। किसके लिए? प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए, ठीक, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए भी आग का आविष्कार किया गया होगा। आगे मैं बात कर लेता हूँ नाम और तिथियों की। ठीक है, नाम और तिथियों की यहाँ पर बात कर लेता हूँ। एक या दो क्वेश्चन यहाँ से भी आपके एग्जाम में बने हैं, ठीक, बने हैं, मैं आपको बताता हूँ। नाम और तिथियाँ, हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं पुरातत्वविदों ने उनके बड़े बड़े नाम रखे हैं। आरंभिक काल को पुरापाषाण काल कहते हैं। आरंभिक काल को क्या कहते हैं? पुरापाषाण काल कहते हैं। यह दो शब्दों में पुरा यानी कि प्राचीन, पाषाण यानी कि पत्थर वाला काल, प्राचीन पत्थर का काल। यह नाम पुरा स्थलों से प्राप्त पत्थर के औजारों को महत्व को बताता है। पुरापाषाण काल 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस साल में तीन भागों में विभाजित किया गया है। किसे? पुरापाषाण काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है, आरंभिक, मध्य और उत्तर पुरापाषाण काल। जो मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी है किस काल में घटित हुई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहीं से पूछा गया है। कहाँ से पूछा गया? यही एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन पूछा गया कि मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत घटनाएं किस काल में घटित हुई हैं? राइट आंसर होगा पुरापाषाण काल। कौन सा? पुरापाषाण काल राइट आंसर होना चाहिए। ठीक, आगे मैं बढ़ता हूं। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिले हैं, कैसे बदलाव? पर्यावरणीय बदलाव मिले हैं, उस काल को कहते हैं मेसोलिथ। क्या कहते हैं? मेसोलिथ यानी कि मध्य पाषाण काल कहते हैं पर्यावरणीय बदलाव को।
आगे इसका समय लगभग कितना बताया गया है? बारह हजार साल पहले से लेकर दस हजार साल पहले तक माना गया है। कितना? दस हजार साल तक माना गया है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे हुआ करते थे। किस काल में? आपको मैंने बताया मध्य पाषाण काल में, और इन्हें माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण कहा जाता है। प्राय इन औजारों में हड्डियां या लकड़ियों के मुट्ठे, हंसियां, आरी जैसे औजार भी मिलते हैं। किस काल में? मध्य पाषाण काल में आपके आरी भी मिली है और मुट्ठे लगे हंसिया भी मिले हैं। ठीक है, इसको कहते हैं माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण काल। साथ साथ पूरा पाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बनाए जाते रहे। आगे मैं देखता हूँ, अगले युग की शुरुआत एक कितना है यहाँ पर दस हजार साल पहले से होती है। इसे कहते हैं नवपाषाण युग। नवपाषाण का मतलब क्या होता है? नवपाषाण का मतलब होता है नया वाला काल, यानी कि नए पत्थर की शुरुआत को ही कह सकते हैं। आगे मैं बढ़ता हूँ, आगे आपका क्या है, आगे यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, वो क्वेश्चन भी मैं अभी अभी आपको दिखाऊंगा। ठीक, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी अभी लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें ज़रूर दें। ठीक, तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बना है, उस क्वेश्चन को भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा इस स्टेटमेंट को समझाने के बाद। बदलती जलवायु, लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। बारह हजार साल पहले क्या हुआ, दुनिया में बहुत बड़े बड़े बदलाव आए और गर्मी क्या होने लगी, बढ़ने लगी, गर्मी अपनी चरम सीमा पर पहुंचने लगी। इसके परिणाम स्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। कब? बारह हजार साल पहले क्या हुआ, गर्मी बढ़ी, गर्मी बढ़ने के कारण क्षेत्रों में घास बड़ी मात्रा में उगने लगी। उगने के कारण क्या होने के कारण, घास उगने के कारण बारहसिंगा, भेड़, बकरी, गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। चलिए मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं। यहीं से यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, स्टेटमेंट के रूप में पूछा गया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं, कथन ए कहता है कि लगभग बारह हजार साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे। अभी मैंने आपको पढ़ाया, बिल्कुल बनने लगे, सही बात है। कथन कहता है दूसरा कि हिरण, बारहसिंगा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी, बिल्कुल बढ़ी। अभी मैंने आपको स्टेट मतलब कि वहाँ पर बताया था समझाकर, तो दोनों कथन यहाँ पर आपको बता बताना है कौन सा यहाँ पर सही है कौन सा गलत है, तो आपका डायरेक्ट आंसर होना चाहिए।
दोनों कथन यहाँ पर सही है और दोनों का एक दूसरे का कारण भी यहाँ पर सही है। ए एवं बी दोनों सही हैं और ए का कारण बी है। यहाँ पर आपने अच्छे ढंग से समझ लिया होगा। स्टेटमेंट को पढ़ना भी है आपको और क्वेश्चन को भी यहाँ पर सोल्व करना है। मैं आपको हर एक चीज, हर पॉइंट को बेहतरीन ढंग से समझाने का बार-बार प्रयास कर रहा हूँ। मैंने आपको क्वेश्चन भी दिखा दिया, यहीं से डायरेक्ट आपका क्वेश्चन पूछा गया था। बारह हजार साल पहले दुनिया में क्या हुआ, बड़े-बड़े बदलाव हुए, गर्मी बढ़ी, गर्मी बढ़ने के कारण घास के मैदान भी बढ़ने लगे और घास के मैदान बढ़ने के कारण बारहसिंगा, भेड़, बकरी, गाय जैसे जो जानवर हुआ करते थे घास खाने वाले, उनकी संख्या भी बढ़ी। हूबहू क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, मैंने क्वेश्चन आपको दिखा दिया। आगे मैं बात करता हूँ, आगे क्या है, जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे वे भी इनके पीछे आए और इनके खाने पीने की आदतों और प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे। हो सकता है तब लोग इन जानवरों को पकड़कर अपनी जरूरत के अनुसार पालने की बात सोचने लगे, लगे हों। साथ ही इस काल में मछली भी भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत बन गई। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बात करता हूँ मैं अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट आपका यहाँ पर दिया गया है, क्या है अगला पॉइंट? खेती और पशुपालन की शुरुआत। खेती और पशुपालन की शुरुआत है यहाँ पर। इसी दौरान उपमहाद्वीप में भिन्न भिन्न इलाकों में गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगे। शायद महिलाओं और पुरुषों और बच्चों ने इन अनाजों को भोजन के लिए बटोरना शुरू कर दिया होगा। साथ ही वे यह भी सीखने लगे होंगे कि अनाज कहाँ उगते हैं और कब पककर तैयार होते हैं। ऐसा करते लोगों ने इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख लिया होगा। इस प्रकार धीरे धीरे वे कृषक बन गए होंगे। आगे कहता है कि इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास चारा रखकर जानवरों को आकर्षित कर उन्हें पालतू बनाया होगा। सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया था वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था। धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जानवरों को अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे। क्या खाते थे? घास खाते थे। अक्सर लोग इन जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा किया करते थे और इस तरह धीरे धीरे वे पशुपालक भी बन गए। ठीक, आगे क्या है, आगे मैं आपको बताता हूँ। आगे आपका एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, वो भी मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। आगे है कि घरेलूकरण की प्रक्रिया। लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को घरेलूकरण की प्रक्रिया कहा जाता है। क्या है? लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने के को ही क्या कहते हैं? घरेलूकरण की प्रक्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर इतना ही इम्पोर्टेंट है, ठीक, इसमें कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं देखने को मुझे मिला है। आगे एक बात करता हूँ, एक नवीन जीवन शैली। एक नवीन जीवन शैली क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ कुछ ही मिनटों में।
तुम किसी पौधे के बीज को बोकर देखो, तुम पाओगे कि इसे विकसित होने में कुछ वक्त लगता है, बिल्कुल वक्त लगेगा, इसमें कुछ दिन, महीने या फिर साल भी लग सकते हैं। इसलिए जब लोग पौधों को उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही लंबे समय तक रहना पड़ता था। बीज बोने से लेकर फसलों को पकने तक पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करने जैसे बहुत से काम शामिल होते हैं। कटाई के बाद अनाज का उपयोग बहुत संभाल कर करना पड़ता है। आगे क्या है, अनाज को भोजन और बीज दोनों के रूप में बचाकर रखना भी आवश्यक था, इसलिए लोगों ने इनको भंडारण की बात करनी सोची। ठीक है, मतलब कि इनको एकत्रित करने की बात उन्होंने सोची। बहुत से इलाकों में लोगों ने मिट्टी के बर्तन भी बनाए, टोकरियां भी बनाई, जमीन में गड्ढे भी खोदे। किस लिए खोदे? इन अनाजों को एकत्रित कर सके, भंडारण कर सके पुनः बोने के लिए। ठीक, आगे क्या है आपका, आगे मैं आपको बताता हूँ। आगे आपका दिया गया है जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार। यहाँ पर आप समझ सकते हैं जानवर बच्चे देते हैं जिनसे उनकी संख्या भी बढ़ती है। अगर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या में निरंतर बढ़ोतरी होगी। साथ ही वे दूध भी हमें प्रा-, प्राप्त करेंगे, मतलब कि वो हम लोगों को दूध भी उनसे प्राप्त होगा, जो भोजन का एक अच्छा स्रोत माना जाता था। ठीक, पहले यही मतलब कि यही नहीं, जानवरों से हमें मांस भी मिलता है, साधारण सी बात है। दूसरे शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडारण का एक तरीका था, पशुपालन भी। ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग देख सकते हैं। पुरातत्वविदों को कुछ पुरा स्थलों पर झोपड़ियों और घरों के निशान मिले हैं। किसके निशान? झोपड़ियों के निशान और घरों के निशान मिले हैं। कहाँ पर मिले हैं? तो वो मिले हैं बुर्ज होम में। बुर्ज होम जो है आपका ये पड़ता है कश्मीर राज्य में। यहाँ पर लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे। कहाँ पर? बुर्ज होम के जो लोग थे वो गड्ढे के नीचे घर बनाते थे, जिन्हें गर्तवास कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गर्तवास कहा जाता था। गड्ढे के नीचे घर बनाने की प्रक्रिया को बुर्ज होम में, जो कि कश्मीर राज्य में पड़ता है। इनमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी, गड्ढे में उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी हुआ करती थी। इससे उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलती होगी। पुरातत्वविदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगहें भी प्राप्त हुई हैं। ऐसा लगता है कि लोग मौसम के अनुसार घर के अंदर या बाहर खाना पकाते होंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया। आगे क्या दिया गया? आगे है आपका बहुत सारी जगहों से पत्थर के औजार भी मिले हैं। इनमें से कई ऐसे हैं जो पुरापाषाण युगीन उपकरणों से भिन्न हैं, इसलिए इन्हें नवपाषाण युग का माना जाता है। इनमें वे औजार भी हैं जिनकी धार को और अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी। ठीक, तो यहाँ पर ऐसे औजार भी प्राप्त हुए हैं जो कि अत्यधिक पैने औजार हैं। ठीक है, तो आगे क्या है, ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज वनस्पतियों से प्राप्त अन्य चीज़ों को पीसने के लिए भी किया जाता था। कहाँ पर? बुर्ज होम में। बुर्ज होम में क्या है, ओखली के अवशेष भी मिले हैं और मूसल के अवशेष भी वहाँ से प्राप्त हुए हैं। आगे क्या है, आज हजारों साल बाद भी ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। वर्तमान समय में भी ओखली और मूसल का प्रयोग किया जाता है। उसी तरह प्राचीन प्रस्तर युगीन औजारों का निर्माण और लगातार होता रहा और कुछ औजारों से हड्डियों से भी बनाए जाते थे, यानी कि कुछ औजार जो थे वो हड्डियों से भी बनाए जाते थे, पत्थर से भी बनाए जाते थे। यहाँ पर आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, ठीक है। आगे दिया गया है नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। नवपाषाण युग में क्या प्राप्त हुआ है? प्राप्त हुआ है मिट्टी के बर्तन। कभी-कभी इन पर अलंकरण किया जाता था। आप इस चित्र को देख सकते हैं। बर्तनों का उपयोग चीजों को रखने के लिए किया जाता होगा। धीरे-धीरे लोग बर्तनों का भी, बर्तनों का प्रयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे हों। चावल, गेहूं और दलहन जैसे अनाज अब आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए थे, ठीक है। और इसके साथ साथ अब लोग कपड़े भी बुनने लगे थे और इसके लिए कपास जैसे आवश्यक पौधे भी उगाए जा सकते थे। किसकी यहाँ पर बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है नवपाषाण काल की। किसकी? नवपाषाण काल में क्या हुआ, कपास उगाई जाने लगी, कपड़े बुनने जाने लगे, ठीक है। दलहन आपकी हो गई, गेहूं चावल जैसी फसलें उगने लगी, बर्तनों का प्रयोग भी होने लगा और ठीक है, जो मिट्टी के बर्तन के ज़्यादातर प्रयोग देखने को मिले हैं। किस काल में मिले हैं? ये मिले हैं नवपाषाण युग के काल में देखने को मिले हैं। आगे मैं बात करता हूँ, क्या है आगे, आगे आपका दिया गया है, ठीक है। आगे के इंपॉर्टेंट पॉइंट आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहीं से आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में यहाँ से पूछा जा चुका है। तो आइएगा यहाँ पर आपको बताता हूँ। मेहर, मेहरगढ़ में जीवन मृत्यु। मेहरगढ़ आपका पड़ता है पाकिस्तान में। कहाँ पर? ये जो पड़ता है ये पड़ता है पाकिस्तान में पड़ता है, याद रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पर है जो मेहरगढ़ है आपका, यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। कैसा है? बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ के स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूं उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा। कहाँ पर? मेहरगढ़ में। मेहरगढ़ में जो स्त्री पुरुषों ने क्या किया, इस इलाके में सबसे पहले जौ की बात करूं, गेहूं की बात करूं और भेड़ बकरी पालना सीखा। ठीक है, यहाँ पर इनने सीखा था मात्र और मात्र। यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियां भी मिली हैं, जिसमें हिरण आपका हो गया और सुअर जैसे जंगली जानवर, भेड़ और बकरियां की भी हड्डियां यहाँ पर शामिल हैं। मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ इसके अलावा जो मेहरगढ़ में प्राप्त हुआ है वो यहाँ पर चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी यहाँ पर प्राप्त हुए। कैसे घर? आयताकार चौकोर घर प्राप्त हुए। मेहरगढ़ जो कि पाकिस्तान में राज्य में स्थित है, प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे हुआ करते थे, जिनमें से कुछ संभवतः भंडारण के काम आते होंगे। इतना आपने सीख लिया। आगे मैं बात करता हूँ इम्पोर्टेंट पॉइंट की। मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतक के सगे संबंधी उसके प्रति सम्मान जताते हैं। ठीक है, लोगों की आस्था है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है, इसलिए कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखा जाता था। मेहरगढ़ में ऐसी कब्रें मिली हैं जहां पर एक मृतक के साथ बकरी को भी दफनाया गया है। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है, कहाँ की कब्र में, कहाँ की कब्र में मृतक के साथ बकरी को भी दफनाया गया था? तो आपका आंसर होना चाहिए मेहरगढ़। ठीक है, मेहरगढ़ आपका आंसर होना चाहिए। आगे मैं बात करता हूं, यानी कि आपका चैप्टर यहाँ पर समाप्त हो चुका है। जितने भी आपके यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो पॉइंट थे मैंने आपको बता दिए। अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ इस चैप्टर से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, क्या बनेंगे, जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे अब मैं उन क्वेश्चन को भी यहाँ पर करवाऊंगा। आइएगा उन क्वेश्चन को भी करवाता हूँ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कहता है, लोग पर्वतीय गुफाओं में रहते थे, यहाँ उन्हें किससे राहत मिलती थी? जो प्राचीन काल के लोग थे वो कहाँ पर रहते थे? वो गुफाओं में रहते थे। उनको किस चीज़ से राहत मिलती थी? बारिश से, धूप से, हवाओं से या इन सभी चीज़ों से? राइट आंसर कौन सा होगा? राइट आंसर जो होगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। प्राचीन काल के लोग गुफाओं में इसलिए रहते थे, धूप से भी बचा जा सके, बारिश से भी बचा जा सके और हवाओं से भी बचा जा सके, यही प्रमुख कारण था। राइट आंसर यहाँ पर सभी हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी यहाँ पर देखते हैं। शैल चित्र कहाँ मिले हैं? मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से, हरियाणा हिमाचल प्रदेश की गुफाओं से, जम्मू तथा पंजाब की गुफाओं से या इनमें से कोई नहीं। कौन सा राइट होगा? राइट आंसर जो होगा यहाँ पर होगा आपका मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से शैल चित्रकला मिली है। शैल चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आपके यहीं से प्राप्त हुए हैं। मैं मध्य प्रदेश की अगर बात करूं, एमपी की बात करूं तो भीमबेटका से आपके शैल चित्र मिले हैं। कहाँ से?
भीम बेटका की जो गुफा है वहाँ पर आपके ये प्राप्त हुए। भीमबेटका जो गुफा है ये नर्मदा नदी घाटी के पास स्थित है। किसके पास? नर्मदा नदी घाटी के पास स्थित है भीमबेटका की गुफा, जो कि मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। यहाँ पर शैल चित्रकला के क्या मिले हैं? अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन कहता है कि हुंसगी में औजार किस चीज से बनाए जाते थे? पत्थर से, चूना पत्थर से, लकड़ी के या धातु से? ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी वर्ष यानी कि इससे पहले वाले वर्ष में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो आइएगा इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। हुंसगी जो औजार आपके प्राप्त हुए हैं वो किस चीज़ से बनाए जाते थे? वे बनाए जाते थे चूना पत्थर से। किससे? चूना पत्थर से निर्मित औजार जो आपके हैं वो हुंसगी राज्य से प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन आपसे यही पूछा गया था एग्जाम में। विंध्याचल और दक्कन के पर्वतीय इलाकों में किस प्रकार की गुफाएं मिलती थीं? किस प्रकार की मिलती थीं? बनावटी, प्राकृतिक, लकड़ी व लोहे व सीमेंट की कभी नहीं मिलेंगी। उस काल में सीमेंट नाम का उल्लेख भी नहीं देखने को मिला है। जो प्राचीन काल की मैं बात करूं, विंध्याचल और दक्कन के पर्वतीय जो इलाके के क्षेत्र थे वहां पर जो गुफाएं मिली हैं वो किसी मतलब कि कैसी मिली हुई हैं? वो मिली है प्राकृतिक, यानी कि प्राकृतिक रूप से निर्मित जो निर्मित हैं आपकी गुफाएं वो प्राप्त हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू। क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन कहता है कि भीमबेटका पुरा स्थल आधुनिक समय में कहाँ पर है? इसका भी आंसर आपको कमेंट में देना है। इसका भी आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इसका भी आंसर कमेंट करना है। भीमबेटका पुरा स्थल आधुनिक समय में कहाँ पर है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। इसका आंसर क्या करना है आपको कमेंट बॉक्स में जल्दी से जल्दी आपको कमेंट करना है और आपको बताना है जिस स्थान पर यह स्थित है उसके पास कौन सी नदी है, उसके पास कौन सी नदी है, नदी को भी आपको कमेंट करके यहाँ पर बताना है। ठीक है, पर्यावरण के बदलाव किस काल में मिले? मध्यकाल, उत्तर काल, पुरापाषाण काल या नवपाषाण काल? पर्यावरण से संबंधित जो बदलाव देखने को मिले थे वो मिले थे मध्यकाल से। किस काल से? मध्यकाल से देखने को मिले थे। राख के अवशेष कहाँ से मिले हैं? मैंने आपको बताया था राख के अवशेष भीमबेटका से मिले हैं, हुंसगी से मिले हैं, कुरनूल गुफा से मिले हैं या उपयुक्त में से सभी जगहों से मिले हैं। जो आपका राइट आंसर होगा राख के अवशेष हैं आपके कुरनूल गुफा से मिले हैं। कुरनूल गुफा आंध्र प्रदेश याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है। हुंसगी आपका कहाँ पर है? हुंसगी आपका है कर्नाटक में। ठीक है, हुंसगी आपका कहाँ पर है? ये है आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। भीमबेटका आपकी है एमपी मध्य प्रदेश में है। कौन सा राइट हुआ? राख के अवशेष आपसे पूछा गया है तो कुरनूल गुफा यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। शिकारी खाद्य संग्राहक को किस कारण एक जगह से दूसरी जगह घूमना पड़ता था?
एक स्थान पर भोजन समाप्त हो जाने के कारण पानी की तलाश में, शिकारी के लिए, जानवरों की तलाश में, शिकार के लिए, ठीक है। तो कौन सा है यहाँ पर? सभी यहाँ पर राइट हो जाएंगे। जो खाद्य संग्राहक लोग थे, ठीक है, उनका जो समुदाय था वो एक दूसरे से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे, भोजन की तलाश में घूमते रहते थे, पानी की तलाश में और जानवरों की तलाश में, क्योंकि उनका वो शिकार कर पाए, यही कारण यहाँ पर होगा। राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, औजारों का उपयोग किस लिए किया जाता था? फल फूल काटने के लिए, हड्डियां और मांस काटने के लिए, पेड़ों की छाल उतारने के लिए और उपयुक्त में से सही कौन सा होगा यहाँ पर? मैं आपको अगर यहाँ पर राइट आंसर बताऊं, जो औजार हुआ करते थे उनका उपयोग फल फूल काटने के लिए, हड्डियां और मांस काटने के लिए, पेड़ों की छाल उतारने के लिए और जानवरों की छाल भी उतारने के लिए, किसकी? जानवरों की खाल उतारने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता था। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा हुआ? राइट आंसर यहाँ पर हुआ उपयुक्त में से सभी। अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है यहाँ पर, शुतुरमुर्ग के अंडे से बने मनके हमें कहाँ से मिले हैं? हुंसगी से, पटने से, भीमबेटका से या बुर्ज होम से? मैंने आपको एनसीईआरटी पुस्तक पढ़ाई, वहाँ पर आपको शुतुरमुर्ग का उल्लेख कहीं पर देखने को नहीं मिला है, ना ही उसके अंडे के बारे में आपको जानकारी वहाँ पर प्राप्त थी। तो आपका यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है, जो कि जो आपकी ओल्ड एनसीईआरटी थी क्लास सिक्स की, ठीक है, तो उसमें इसका उल्लेख है, परंतु जो मैंने आपको पढ़ाई न्यू एनसीईआरटी उसमें इसका उल्लेख देखने को नहीं मिला है। इसी कारण यहाँ पर आप मत कंफ्यूज होइएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको हर एक चीज़ बता दूंगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिएगा। आप वीडियो को अभी लाइक करें, चैनल को भी अभी सब्सक्राइब करेंगे। शुतुरमुर्ग के जो अंडे के मन के हमें प्राप्त हुए हैं वे मिले हैं पटने से। पटने अगर आपसे पूछा जाए तो आपको बताना है महाराष्ट्र राज्य में स्थित है पटने, ठीक है, ठीक। और बुर्ज होम मैंने आपको बताया था कश्मीर राज्य में स्थित है आपका बुर्ज होम, जहाँ पर क्या मिले हैं, गड्ढे के नीचे बनाए गए मकान, घर मिले हैं कहाँ पर, बुर्ज होम में। और चौकोर भी मकान वहाँ पर ही बनाए जाते थे, चौकोर यानी कि आयताकार मकान भी बुर्ज होम में बनाए जाते थे, गड्ढे के नीचे भी मकान बुर्ज होम में बनाए जाते थे, ठीक है। और हुंसकी आपको मैंने बताया चूना पत्थर से निर्मित औजार बनाए जाते थे। हुंसकी आपका है कर्नाटक राज्य में, कहाँ पर है, यह है आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। भीमबेटका मैंने आपको बताया था मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, जहाँ पर शैल चित्रकला के अवशेष प्राप्त हुए हैं। भीमबेटका आपकी नर्मदा नदी घाटी के पास में स्थित पूरा स्थल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं यहाँ पर देखता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी किस काल में घटित हुई है? क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा यहाँ पर पूरा पाषाण काल में निन्यानवे प्रतिशत मानव इतिहास की कहानियां घटित हुई हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।